Hello students, welcome to this new session. तो आज के इस सेशन में हम देखेंगे UNION BUDGET 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, राइट। तो कल हमारे कंट्री के फाइनेंस मिनिस्टर मिस निर्मला सीतारमन ने अपना जो कंट्री का बजट है इस साल का 2022 से 2023 का जो बजट UNION BUDGET होता है वो प्रेजेंट किया, राइट। तो काफ़ी न्यूज़ रहा है इसके बारे में और ये आपका इसी वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का टॉपिक बन जाता है। तो भाई जब बात आती है करंट अफेयर्स की तो उसमें UNION BUDGET कहीं ना कहीं टॉप पे आता है ना। हर साल का जो करंट अफेयर होता है उसमें UNION BUDGET के काफ़ी क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाते हैं। तो जो फर्स्ट लुक रहा है UNION BUDGET का उसके हम देखेंगे मोस्ट बेसिक क्वेश्चंस क्या-क्या बन सकते हैं वहाँ से, राइट। एंड अगर आपको ये सेशन पसंद आता है और अगर आप हमको कमेंट करके बताते हो कि भाई आपको ऐसे और सेशन चाहिए UNION BUDGET पे और क्वेश्चंस चाहिए, then definitely we will try and bring out more such sessions for you, right. So let's start the session. The first question that we have is what is the fiscal deficit target set for 2023? ठीक है, तो भाई फिस्कल डेफिसिट क्या होता है सबसे पहले, है ना। फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, देखो आप, आ, हमारी जो गवर्नमेंट है, जैसे आप, आ, नॉर्मली आप किसी घर, किसी घर में क्या होता है, किसी फैमिली में फैमिली कुछ अर्न करती है और कुछ स्पेंड करती है, राइट। अब वो जितना अर्न करेगी उतना ही वो स्पेंड कर सकती है, राइट। अर्न करना यानी कि जिस, जो उसकी इनकम है, स्पेंड करना यानी जो उसके खर्चे हैं, राइट। बहुत सारे खर्चे होते हैं। तो भाई जितना आप अर्न करते हो उतना ही आप स्पेंड कर सकते हो, राइट। बट क्या होता है जब आप गवर्नमेंट सिनेरियो लेते हो तो क्या होता है कई बार कि गवर्नमेंट अर्न कैसे कर रही है, गवर्नमेंट अर्न कर रही है भाई आपके टैक्सेस से, है ना, डिसइन्वेस्टमेंट से वगैरह। सो गवर्नमेंट जो अर्न कर रही है और जो गवर्नमेंट स्पेंड कर रही है, अब गवर्नमेंट स्पेंड कहाँ कहाँ पे कर रही है, गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रही है, गवर्नमेंट, अ, काफ़ी सारी स्कीम्स चला रही है, राइट, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम चलवा रही है, तो काफ़ी ऐसे वेलफेयर स्कीम चलवा रही है, तो उसमें काफ़ी खर्चा हो जाता है। और जितना आपको पता है कि भाई टैक्स इंडिया में कितने कम लोग टैक्स देते हैं, राइट। तो जो इनकम है गवर्नमेंट की वो हमेशा कम रहती है और जो स्पेंड जो गवर्नमेंट करती है, जो गवर्नमेंट का एक्सपेंस होता है वो हमेशा ज़्यादा होता है। तो भाई अब जब गवर्नमेंट अर्न पैसे कम कर रही है तो वो ज़्यादा कैसे खर्च कर पा रही है, right. So that is because it takes loans. तो fiscal deficit is exactly that कि भाई जितना स्पेंड कर रहे हो माइनस जो आपकी इनकम है, ठीक है। गवर्नमेंट जितना स्पेंड कर रही है माइनस जितनी गवर्नमेंट, जितना गवर्नमेंट अर्न कर रही है उसको आप कहते हो फिस्कल डेफिसिट, ठीक है। तो अगले साल के लिए गवर्नमेंट ने क्या टारगेट सेट किया कि फिस्कल डेफिसिट इससे ज्यादा ना हो। अब भाई टारगेट यानी कि जीडीपी के टर्म्स में जो आपका ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है, सो अगर यहाँ पे 6.1% लिखा हुआ है तो दिस मीन 6.1% ऑफ जीडीपी, इससे ज्यादा आपका फिस्कल डेफिसिट ना हो, क्योंकि आपको पता है भाई जो लोन लेते हो आप वो आपको चुकाना भी पड़ता है, राइट। सो 6.1%, 6.2%, 6.3% और 6.4% और 6.5%, इसका जो सही आंसर है दैट इज ऑप्शन डी 6.4%, ठीक है। तो 6.4% ऑफ जीडीपी तक रिस्ट्रिक्ट करना चाह रही है गवर्नमेंट फिस्कल डेफिसिट को, which is a good thing, है ना। एंड इवन अगर आपने कुछ कमिटीज पढ़ी हो तो जो कमिटीज रिकमेंड करती हैं, जो एक्सपर्ट एक्सपर्ट्स रिकमेंड करते हैं भाई कि फिस्कल डेफिसिट कितना होना चाहिए एक, हमारे हमारे देश का, so that is somewhere around three percent to four percent, है ना। बट अभी we were on a path of recovery but Covid hit the country और हमको पता है भाई कि इकोनॉमी में पूरा उथल पथल मच गया था कोविड के बाद से। तो अब we again will be hopefully going in on that way कि हम अपने फिस्कल डेफिसिट को रिस्ट्रिक्ट कर पाए थ्री टू फोर परसेंट, है ना। सो बट अभी जो अगले साल के लिए टारगेट रखा है गवर्नमेंट ने, वो रखा है भाई six point four percent of GDP, right. Next, finance minister Nirmala Sitharaman announced how much increase in capital expenditure for financial year 2022-2023, ठीक है। तो भाई ये जो फाइनेंशियल ईयर है हमारा, इसमें कितना गवर्नमेंट आप स्पेंड करना चाहती है, है ना। कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना होगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना होगा, उसमें कितना इंक्रीज अभी तक जो करती थी उससे अब कितना ज्यादा करेगी कैपिटल एक्सपेंडिचर में, राइट। सो ऑप्शन है भाई आपके thirty percent, twenty percent, thirty five percent और ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। इसका जो सही आंसर है दैट इज ऑप्शन सी. तो भाई गवर्नमेंट जो है अब जो कैपिटल एक्सपेंडिचर वो बढ़ा रही है और कितने परसेंट से बढ़ा रही है, दैट इज थर्टी फाइव परसेंट से कैपिटल एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट बढ़ा रही है, ठीक है। Next, how many focus areas of budget are presented in Union Budget 2022 to 2023, ठीक है। देखिए अगर आपने न्यूज़ फॉलो की हो या अगर मैम की स्पीच सुनी हो आपने, तो वहां पे काफी बातें हुई पीएम गति शक्ति की, राइट, इंक्लूसिव डेवलपमेंट की बातें हुई, प्रोडक्टिविटी एनहांसमेंट की बातें हुई। So all of these were focus areas, ठीक है। तो कितने फोकस एरियाज थे इन टोटल? ऑप्शन है आपके सेवन, सिक्स, फाइव, फोर और थ्री, ठीक है। इसका जो सही आंसर है that is option A seven, ठीक है। सो इन टोटल जो ये वाला जो बजट था इसमें सेवन फोकस एरियाज थे, ठीक है। इसके बारे में आप और पढ़ सकते हो कि कौन कौन से वो सेवन फोकस एरियाज थे, बट या overall there were seven focus areas, ठीक है। Next question, how much tax will be levied on the transfer of virtual assets, ठीक है। वर्चुअल एसेट्स क्या होते हैं? जैसे कि देखो अभी पिछले टू ईयर्स से, like right from the pandemic twenty, जब से पैंडेमिक आया था ट्वेंटी ट्वेंटी, है ना, मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी से काफी बातें चल रही है भाई कंट्री में क्रिप्टो करेंसीज की, ठीक है। अब क्रिप्टो करेंसीज क्या होते हैं? For example your bitcoin, right, और योर डोज कॉइन, इथीरियम वगैरह की काफी बातें हो रही है कि अभी मतलब बहुत ही कम कंट्रीज ऐसी हैं जहां पे ये लीगल टेंडर माना गया है। इंडिया में तो अभी तक ये बिल्कुल लीगल टेंडर नहीं माना गया है, राइट। और काफी लोग यहाँ पे इन्वेस्ट इन्वेस्ट कर रहे हैं, हमारी कंट्री से भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, वर्ल्ड वाइड भी काफी लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं। और इंडिया में देखो जो आप पैसे शेयर मार्केट में, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हो उन पर आपको टैक्स पे करना पड़ता है, राइट। बट बिकॉज आपका जो बिटकॉइंस है, आपका जो क्रिप्टो करेंसीज है, उस पर आपका कोई लीगल बैकिंग नहीं है उसकी तो वहाँ पे टैक्स भी नहीं पे करना पड़ रहा था अभी तक। तो जो लोग इन्वेस्ट कर रहे थे वो बिना टैक्स के इन्वेस्ट कर रहे थे, अगर उनको रिटर्न्स आ रहे थे सो उस पर उनको टैक्स नहीं देना पड़ रहा था, राइट। और लॉस हो रहा था तो ऑब्वियसली टैक्स तो मतलब जब लॉस हो रहा है तो कहाँ से टैक्स दे पाओगे, ठीक है। तो बट अभी गवर्नमेंट ने ये किया है भाई कि जो आपका ट्रांसफर ऑफ वर्चुअल एसेट्स, अगर आप किसी को क्रिप्टो ट्रांसफर करते हो, क्रिप्टो आप सेल करते हो, तो वहाँ पे आपका टैक्स लिवाई होगा, ठीक है। तो अभी ये बहुत बड़ा स्टेप है इस UNION BUDGET का कि आपके क्रिप्टो पे भी यहाँ पे टैक्स लिया जाएगा और वो कितना लिया जाएगा, is it twenty percent, thirty percent, forty percent और फिफ्टी परसेंट, ठीक है। ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी और फिफ्टी। इसका जो सही आंसर है that is option B thirty percent, ठीक है। तो भाई आपके जो क्रिप्टो करेंसीज हैं उस पर लिया जाने वाला है आपका थर्टी परसेंट का टैक्स, ठीक है। Next, which among the following commodities will become costly after the Union Budget 2022 to 2023 presentation, ठीक है। सो अगर आपको याद हो तो बचपन से भाई जब से हम बजट देखते आए हैं तो बस एक बात है, देखो वैसे तो जो स्पीच होती है, जो पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग होती है, वो काफ़ी लोगों को समझ में नहीं आता है, है ना। वो ऑलमोस्ट आप कह सकते हो कि आपके 80 to 90% of the Indian citizenship does not even understand and does not even care about it, है ना। बस एक ही सवाल आता है भाई, बजट जब हो जाता है, बजट का प्रेजेंटेशन हो जाता है, जब न्यूज़ वगैरह में आने लगता है, तो बस एक ही चीज़ आता है कि आज के बाद क्या-क्या चीज़ें महँगी हो जाएँगी और आज के बाद कौन सी कौन सी चीज़ें आपकी सस्ती हो जाएँगी, right. It all boils down to that for a common man. Common man को भाई क्या फर्क पड़ता है बजट से कि मेरी रोजमर्रा की जिंदगी में कौन सी चीज़ मेरी सस्ती होने वाली है और कौन सी चीज़ महँगी होने वाली है, इससे ज़्यादा उनका कोई लेना देना नहीं होता है, राइट। सो ये क्वेश्चन उस लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कौन सी इनमें से जो आपके पास चार ऑप्शंस दिए हैं इनमें से कौन सी चीज़ महँगी होने वाली है, राइट। कौन सी चीज़ महँगी होने वाली है इस बजट प्रेजेंटेशन के बाद। आपके ऑप्शंस हैं अम्ब्रेला, जेमस्टोन, डायमंड और इमिटेशन ज्वेलरी, ठीक है। अम्ब्रेला, जेमस्टोन, डायमंड और इमिटेशन ज्वेलरी। सो इसका सही आंसर है that is option A umbrella, ठीक है। अम्ब्रेलास का जो कस्टम ड्यूटी है वो बढ़ा दी गई है, इसकी वजह से उनका जो एमआरपी है वो बढ़ जाएगा और वो कॉस्टली हो जाएँगे, ठीक है। So this is because of increasing in custom duty, ठीक है। कस्टम बढ़ा दिया है तो कस्टम अगर बढ़ गया है तो जो एमआरपी है वो अफेक्ट होगा, राइट। जो सेलर जो प्राइस देता है वो अफेक्ट नहीं होगा, जो कंज्यूमर प्राइस खरीदता है वो अफेक्ट हो जाएगा, तो इसकी जो एमआरपी है वो बढ़ जाएगी। So that is why it will become costly after this budget, right. Next, custom duty for cut and polish diamonds have been reduced to how much percent, ठीक है। कट एंड पॉलिश डायमंड्स जो होते हैं इनकी जो कस्टम ड्यूटी है ये रिड्यूस कर दी गई। अभी हमने देखा था भाई अम्ब्रेला की जो कस्टम ड्यूटी है वो बढ़ा दी गई थी। सो सिमिलरली जो आपका डायमंड्स हैं, एंड डायमंड्स में भी स्पेसिफिकली कट एंड पॉलिश्ड है ना, जो आपके रॉ डायमंड्स होते हैं वो नहीं, जो आप अपने खदान से निकालते हो उनको जो करते हो वो डायमंड नहीं, जिन पे आप थोड़ा सा प्रोसेसिंग कर चुके हो वो जो डायमंड्स हैं उनकी जो कस्टम ड्यूटी है वो रिड्यूस कर दी गई है। तो by how much percent you need to answer, right. Five percent, ten percent, fifteen percent और सेवन परसेंट, ठीक है। Five percent, ten percent, fifteen percent और सेवन परसेंट। इसका जो सही आंसर है that is option A five percent, ठीक है। सो जो कस्टम्स है कट एंड पॉलिश डायमंड्स पे वो रिड्यूस हो गया है by five percent, right. Next, the customs duty on umbrellas has been raised by how much. ठीक है, अभी आपने देखा था भाई कि जो डायमंड्स में कम हो गया था और अम्ब्रेलाज में ज़्यादा हो गया था, ये भी हमने, हमने देख लिया है। अब कितना ज़्यादा बढ़ा दिया है, है ना। कस्टम ड्यूटी जो है अम्ब्रेला का वो कितना ज़्यादा बढ़ चुका है ये आपको बताना है। ठीक है, ऑप्शन है आपके भाई 15%, 20%, 25% और 30%, राइट। सो 15, 20, 25 और 30, इसका जो सही आंसर है that is option B 20%। ठीक है, so the custom duty on umbrella have been raised by 20%। ठीक है, next, finance minister Nirmala Sitharaman while presenting the budget said that the country is expected to grow at dash percent. ठीक है, जो कंट्री की ग्रोथ होती है ना, इकोनॉमिक ग्रोथ जिसको आप कहते हो, इकोनॉमिक ग्रोथ, और इन, uh, सिंपलर टर्म्स आप कह सकते हो कि जीडीपी, जीडीपी कितना बढ़ने वाला है आने वाले साल में। ठीक है, तो, तो हर बार भाई जब, uh, यूनियन मिनिस्टर या आपके जो यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर वो बजट को प्रेजेंट करते हैं तो वो थोड़ा सा बताते हैं कि हम आगे क्या देख रहे हैं ना। जो बजट होता है वो होता है भाई 2022 से 2023 आने वाले एक साल के लिए, राइट, फाइनेंशियल ईयर जो कि फाइनेंशियल ईयर शुरू होता है अप्रैल से, राइट, अप्रैल 2022 से मार्च 2023 तक के लिए, राइट। तो भाई इसके बीच में आप कंट्री को हम क्या प्रोजेक्ट कर रहे हैं, इकोनॉमिक्स में क्या बदलाव होने वाला है, जो कंट्री की ओवरऑल इकोनॉमी है इसमें क्या हम देख रहे हैं, क्या कुछ अच्छा हो रहा है, क्या कुछ खराब भी हो सकता है। सो ये सारी चीज़ें भी फाइनेंस मिनिस्टर अपने बजट की प्रेजेंटेशन में इंक्लूड करती हैं, राइट। तो भाई इस बार उन्होंने क्या कमेंट किया कि जो कंट्री का ग्रोथ रेट है वो कितना, अ, होने वाला है। सो इज इट 5.27, 6.27, 7.27 और 9.27 और 8.27। ठीक है, 5.27, 6.27, 7.27, 9.27 और 8.27, राइट। इसका जो सही आंसर है दैट इज ऑप्शन डी 9.27। ठीक है, 9.27, and this is a very ambitious target students, because देखो जो कोविड का लॉकडाउन था उसकी वजह से जितना इंपैक्ट पड़ा था इकोनॉमी में वो भी काफ़ी टाइम हुआ नहीं है उसको, है ना। आप कह सकते हो कि भाई ऑन एंड ऑफ हमारे जो 2 साल में ऑलमोस्ट आपका एक से लेके 1.3, 1.4 ईयर्स लॉकडाउन में रहा है, भले वो नाइट कर्फ्यू हो जाए, वो स्टेट, अ, आपस में वो जो, अ, गुड्स एंड सर्विसेज का ट्रांसफर रोक रहे हो वो सब हो जाए, तो आपकी इकोनॉमी काफ़ी अफेक्टेड रही है इसकी वजह से, राइट। तो भाई 9.27 का काफ़ी एम्बिशियस टारगेट है and hopefully this will be achieved because it is going to be good for the country, right? So option D 9.27, ठीक है। Next question, which bank will introduce a digital rupee in India? ठीक है, digital rupee. Now this is a very big step in the Indian financing system. ठीक है, अब भाई जैसे हम, हमारा मनी का कॉन्सेप्ट कैसा है, we have paper notes, right, and we have coins.
तो आपके पास है तो भाई पेपर नोट्स हैं या तो आपके पास सॉरी कॉइन्स हैं, राइट, और you have money in your digital wallet. Digital wallet like your जो आपका बैंक अकाउंट है उसका जो आप कैसे आपका बैंक अकाउंट में आप या तो अपने पैसे रखते हो, तो जो आपके डिजिटल वॉलेट्स हो गए, फॉर एग्जांपल मोबीक्विक वॉलेट हो गया, पेटीएम वॉलेट हो गया, राइट, फोन पे वॉलेट हो गया, एटसेट्रा। नाउ लेकिन जो आपके पास पैसा है वो अभी सिर्फ दो ही फॉर्म में था, वो था एक भाई पेपर नोट और एक आपके पास कॉइन्स है, right, five rupee coins, two rupee coins, ten rupee coins even, ठीक है। तो भाई जो डिजिटल रुपी है ये क्या होता है, अब जस्ट लाइक योर बिटकॉइन है ना, जैसे कि आपका बिटकॉइन होता है which is backed by a crypto currency, है ना, जिसको आप क्रिप्टो करेंसी कहते हो, which is backed with technology of blockchain technology, है ना, काफी सिक्योर रखते हैं उसको, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी उसका नाम है। आप ये भी नोट डाउन कर सकते हो what is blockchain technology, right. So this is something that is used to secure, and ये सिर्फ आपके पैसे में नहीं यूज होता है ना, ये सिर्फ बिटकॉइंस वगैरह में, क्रिप्टो करेंसीज में नहीं यूज होता है। ये आपका जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है काफी इसके बहुत सारे यूसेज है, बट उसमें भी हम नहीं जाएँगे डीपली। जस्ट that जो हम डिजिटल रुपी लॉन्च करने वाले हैं अभी, सो जो आप देखते हो जो आपके पास कॉइन्स है ना और जो आपके पेपर नोट्स है ना, वो आप अब डिजिटली भी होल्ड कर सकते हो, ठीक है, डिजिटली भी होल्ड कर सकते हो, यानी it is just like a crypto currency, ठीक है। And it is, it will be made with the technology of blockchain technology to make it secure, है ना, कोई आपका पैसा ले ना पाए, कोई आपका पैसा हैक ना कर पाए, राइट, कोई आपको आपके साथ आपके डिजिटल मनी के साथ फ्रॉड ना कर पाए, उसके लिए डिजिटल रुपी लॉन्च कर रही है गवर्नमेंट। तो भाई ये कौन सा बैंक लॉन्च करने वाला है? Is it RBI, is it SBI, is it PNB और BOB, right? BOB is Bank of Baroda. So RBI, SBI, PNB और बीओबी कौन लॉन्च कर रहा है भाई डिजिटल रुपी, ठीक है। इसका जो सही आंसर है that is option A RBI, ठीक है। आरबीआई लॉन्च करने वाली है digital rupee with using the technology blockchain technology, right. ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी सेम टेक्नोलॉजी है जो आपके क्रिप्टो करेंसीज में भी यूज होती है, right, but not just limited to crypto currencies. इसके और सारे काफी व्यूज हैं, uh, काफी यूसेज है, बट ऑल्सो क्रिप्टो करेंसी में भी यूज होती है। तो आप ताकि आपको याद रहे कि रुपी है ना, डिजिटल रुपी, डिजिटल करेंसी जैसे आप कहते हो, वैसे डिजिटल रुपी की यहाँ पे बात हो रही है, right. Next question, who holds the record for delivering the longest budget speech in India, ठीक है, longest budget speech in India, इसका रिकॉर्ड किसके पास है? ऑप्शन है भाई आपके निर्मला सीतारमन, अरुण जेटली, इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू और मनमोहन सिंह, ठीक है। तो ये किसी ना किसी पॉइंट पे इन सबने अपना जो बजट है वो इंट्रोड्यूस किया होगा, राइट। तो सबसे जो लंबा स्पीच दिया था वो किसने दिया था, राइट। इसके ऑप्शन है निर्मला सीतारमन, अरुण जेटली, इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू और मनमोहन सिंह। इसका जो सही आंसर है that is option A Nirmala Sitharaman, ठीक है। भाई जब आप कह सकते हो जब कोविड के पहले 2020 का जब बजट दिया था फर्स्ट फेब 2020 को, है ना, before the Covid lockdown, the first lockdown, तो भाई 2020 टू 2021 वाला जो इनका बजट का प्रेजेंटेशन था उसमें मतलब she spoke for two hours 42 minutes, right. That that is the longest time anybody has delivered speech for budget. ठीक है, बजट के लिए जो सबसे लंबा टाइम लिया था वो two hours forty two minutes का लिया था निर्मला सीतारमन जी ने, right, in 2020 2021, so just before the Covid lockdown, एक महीने पहले आप कह सकते हो। और उसके पहले भी इंटरेस्टिंगली रिकॉर्ड इन्हीं का था, है ना, एक साल पहले 2019 वाली जो स्पीच थी वहां पे भी इन्हीं का रिकॉर्ड था, that was around two hours, you could say 10 minutes 17 minutes around, 17 minutes या 20 मिनट्स अराउंड। तो ये इनका पहले रिकॉर्ड था, उसके बाद इन्होंने ही अपना रिकॉर्ड तोड़ा for the longest budget speech. So around आप कह सकते हो पौने तीन घंटे की स्पीच दी थी इन्होंने, प्रेजेंटेशन दिया था इन्होंने in 2020, right. So Nirmala Sitharaman. Next question, when was the first budget of independent India introduced? ठीक है, सो भाई फर्स्ट बजट जो था हमारा वो कब इंट्रोड्यूस हुआ था? Was it 1860, was it 1948, 1945, 1946 और 1947, राइट। यहाँ पे देखो ध्यान से, अगर आपको इसका आंसर ना भी पता हो तो यहाँ पे ऑप्शंस ऐसे हैं कि आप इसको इजीली कैंसिल आउट कर सकते हो, क्योंकि देखो बात क्या हो रही है, फर्स्ट बजट और इंडिपेंडेंट इंडिया की, जब आपका इंडिया इंडिपेंडेंट हो गया हो तो भाई इंडिया इंडिपेंडेंट कब हुआ था? फिफ्टींथ अगस्त 1947 में इंडिपेंडेंट हुआ था, राइट। तो जो आपकी डेट है 1860, इसको आप कैंसिल आउट कर सकते हो, जो आपकी डेट है 1945 इसको भी आप हटा सकते हो, जो आपका 1946 है इसको भी आप एलिमिनेट कर सकते हो, राइट, because तब तक तो आपका इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ ही नहीं था। सो यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर वो हो ही नहीं सकता है। तो आपके बचते हैं यहाँ पे दो ऑप्शन, 1948 और 1947, ठीक है। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा अगर कैलकुलेट गेस करना चाहो तो गेस कर सकते हो, राइट। इसका जो सही आंसर है that is option E 1947, ठीक है। 1947 में सबसे पहला इंडिपेंडेंट इंडिया का जो बजट है वो प्रेजेंट हुआ था, राइट। अगर आपको याद हो तो 1947 में we did not have a government, है ना, हमारे पास कोई गवर्नमेंट, हमारे पास इलेक्शंस कब हुए थे? इलेक्शंस तो हमारे 1950 में हुए थे, राइट। इलेक्शंस हम, हमारे काफी बाद में हुए थे। तो हमने भाई बजट कैसे इंट्रोड्यूस किया? So that was done in the central assembly, है ना, जो आपकी असेंबली थी जहां पे आपका कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया बन रहा था, राइट, जहां पे आपका कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया फॉर्मुलेट हो रहा था, वहां पे क्योंकि अब इंडिया इंडिपेंडेंट हो चुका था तो इंडिया को अपने एसेट्स जो थे वो मेंटेन करने थे, इंडिया को जो अपना काम था वो ऑलरेडी शुरू करना था। हालांकि आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो भी बन रहा था, अभी आपके बजट का डेफिनेशन नहीं था, है ना, जो बजट का डेफिनेशन आता है वो कॉन्स्टिट्यूशन से आता है, बट फिर भी जो काम है वो तो रुक, वो तो रुकने नहीं थे, है ना। हमारा देश तब भी उतना ही बड़ा था जितना आज है, हालांकि इतना पॉपुलेशन नहीं था, बट डेफिनेटली जो गवर्नमेंट का काम है वो शुरू हो जाना था from the day one, right. So just as soon as India got independent, budget हमारा प्रेजेंट हो चुका था, है ना, 1947 में। Next question, Nirmala Sitharaman is presenting the union budget for the for the how many time in a row, ठीक है, तो एक साथ इन्होंने कितने साल से ये बजट को प्रेजेंट कर रही हैं, ठीक है, निर्मला सीतारमन जी। सो ऑप्शन है भाई 1, 2, 3, 4 और 5, ठीक है, 1 2 3 4 5। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 4, ठीक है। So this, this was her fourth budget speech, ठीक है। तो भाई आप कह सकते हो 2022 में इन्होंने अभी स्पीच दी, राइट, 2021 में दिया था, 2020 में दिया था और 2019 में, 2019, 20, 21, 22 से ये लगातार बजट के स्पीचेस दे रही हैं, है ना, बजट को प्रेजेंट कर रही हैं। So option D four, four, this is this this was her fourth presentation of union budget, right. Next, according to which article of the Indian Constitution the union budget of a year is referred to as the annual financial statement? ठीक है, तो भाई मैं आपको एक बात बता देता हूं यहाँ पे कि जो हम UNION BUDGET UNION BUDGET कहते हैं ना, इसका जिक्र कहीं पे भी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में नहीं है। ठीक है, जो UNION BUDGET है ये बहुत ही एक इनफॉर्मल सा टर्म है, इसकी कोई फॉर्मल बैकिंग नहीं है, इसकी कोई लीगल बैकिंग नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में जो मेंशन किया गया है उसका नाम दिया गया है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। ठीक है, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो इसमें होता क्या है, बेसिकली जो गवर्नमेंट है, है ना, वो आके पार्लियामेंट को एंड इनडायरेक्टली पूरे देश को बताती है कि हमारा इस साल का फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या रहा है। ठीक है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट यानी कि अगर आप भाई इकोनॉमिक्स कॉमर्स के स्टूडेंट्स हो तो आपको पता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होता है, है ना, कितना आपका इनकमिंग रहा है, कितना आपका आउटगोइंग रहा है, उसको मैच करवाना, that is your financial statement. तो बजट का नाम जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में रखा गया है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। सो कौन से आर्टिकल में एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मेंशन है, that this is the question, right. So article 108, article 101, article 115, article 113 और 112, राइट। बात यहाँ पे हो रही है भाई कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की। ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में कहाँ पे जिक्र हुआ है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का? इसका सही आंसर है ऑप्शन ई, आर्टिकल 112। ठीक है, आर्टिकल 112 में there is a provision for annual financial statement. ठीक है, कि भाई ये होना क्या है, इसको कौन प्रेजेंट करेगा, कहाँ पे प्रेजेंट किया जाएगा, इसका जो जिक्र है आप कह सकते हो वो आर्टिकल 112 में है। तो आप इसको भी नोट डाउन कर सकते हो, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। कई सारे एग्जाम्स में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि जो UNION BUDGET प्रेजेंट किया जाता है, है ना, यूजुअली जो आपके फाइनेंस मिनिस्टर है वो प्रेजेंट करते हैं इसको। इसके पहले अगर आपको याद हो तो जो रेलवे बजट है, क्योंकि रेलवे बहुत बड़ा सेक्टर है, राइट, तो जो रेलवे बजट है वो अलग से आता था और बाकी का जो UNION BUDGET है वो अलग से आता था। But in in the recent years railway budget has been merged with union budget. तो भाई क्योंकि रेलवे भी आपके यूनियन का पार्ट है तो उसका भी बजट जो है वो साथ में आएगा, इसी वजह से जो आपकी प्रेजेंटेशन है, जो आपका स्पीच है वो लंबा हो जाता है, राइट। वरना रेलवे बजट बहुत ज़्यादा बड़ा होता था तो उसको हमने अलग कर दिया, कर, कर रखा हुआ था, और आप, आपका जो बाकी का UNION BUDGET था उसको अलग कर रखा हुआ था, राइट। बट नाउ आपका दोनों एक साथ आते हैं। सो इसका जो जिक्र है दैट इज इन आर्टिकल 112। ठीक है, that's all in this session students. अगर कोई भी ऐसी चीज़ हो, कोई भी ऐसा इंपॉर्टेंट टर्म हो, कोई ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जो UNION BUDGET से रिलेटेड जो आपको समझ में नहीं आया हो, सो आप कह सकते हो भाई हमको कमेंट सेक्शन में कि आप इस पे वीडियो बनाओ, we will definitely try to make a video on it, है ना। कोई भी इंपॉर्टेंट इकोनॉमी का टर्म हो, है ना, ट्रेड डेफिसिट क्या होता है, फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, बजट डेफिसिट क्या होता है, या जीडीपी क्या होती है, बेसिक से बेसिक चीज़ें हो सकती हैं जो आपको आपको लगता है कि आपके एग्जाम में हेल्पफुल होंगी, और अगर आप उनको uh, सीखना चाहते हो हमसे, so definitely you can comment under this video and we will try and come up with the video on that topic, right. So thank you.